अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के मुख्यालय से आज वरिष्ठ कांग्रेसी नेता और प्रवक्ता जयराम रमेश ने एक पत्रकार वार्ता ली और बताया कि आज चिपको आंदोलन और टाइगर रिजर्व के 50 साल पूरे हुए हैं, जो कि indira gandhi के द्वारा प्रारंभ कराए गए थे। वहीं उन्होंने ये भी बताया कि अब अनुसूचित जनजाति क्षेत्र के लिए बनाए गए नियमों में संशोधन किया जा रहा है, जिसको लेकर के सरकार के ही अधिकारी ने पत्र लिखा है कि इससे अनुसूचित जनजाति इलाकों के अधिकारों का हनन होगा। वहीं उन्होंने ये भी कहा कि वन अधिकार संरक्षण नियम को भी परिवर्तित किया जा रहा है, साथ ही वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में संशोधन की बात कही जा रही है, जिससे कि आने वाले समय में पर्यावरण का नुकसान झेला जाएगा। वहीं उन्होंने ये भी कहा कि इन तमाम मामलों को लेकर के सिलेक्ट कमेटी के पास भेजा जा रहा है, जबकि इसे स्थायी समिति के पास भेजा जाना चाहिए। उन्होंने आरोप लगाया कि स्थायी समिति में जयराम रमेश हैं, इस वजह से यह उनके पास नहीं भेजा जा रहा है।
अभी-अभी कुछ ही दिन पहले, दो दिन पहले, आप जानते हैं दोनों सदनों में, लोकसभा में और राज्यसभा में वन संरक्षण अधिनियम 1980 में संशोधन लाने की प्रस्ताव सरकार ने पेश किया। वो बिल उन्होंने पेश किया लोकसभा में, वो सेलेक्ट कमेटी को जाएगा, वो स्थायी समिति को नहीं भेजा जा रहा है क्योंकि स्थायी समिति के अध्यक्ष मैं हूं, कांग्रेस के एमपी हैं। सेलेक्ट कमेटी को इसीलिए भेजा जा रहा है कि वो उनका अध्यक्ष बीजेपी का हो सकता है और जो उनको कहा जाएगा वो रिपोर्ट लिखेंगे। तो जो 50 साल में उपलब्धि हुई है हमारे देश में जंगलों को बचाने के लिए, हमारे वन इलाकों को बचाने के लिए, चिपको आंदोलन के वजह से, प्रोजेक्ट टाइगर के वजह से, वो सब आज खतरे में है। और उन्होंने 4 पन्ने का खत लिखा है पर्यावरण और वन मंत्री को, और इसकी कॉपी मैं आपको उपलब्ध करा दे रहा हूं। और इसमें इन्होंने बिल्कुल साफ कहा है कि जो संशोधन ला रहे हैं आप अधिनियमों में, जो संशोधन ला रहे हैं आप नियमों में, रूल्स में, वो आदिवासियों के हित में नहीं है, जो जंगल में रहते हैं उनके हित में नहीं है।